सीरीज़ में हम समझेंगे वन पर्सन कंपनी क्या होती है, मतलब ओपीसी जिसे हम बोलते हैं, एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें से एमसीक्यू आएंगे कि वन पर्सन कंपनी क्या होती है, इसमें कितने शेयर होल्डर्स होते हैं, कितने किसकी ऑनरशिप होती हैं और क्या क्या इसके Features होते हैं। ठीक है, तो देखिए जल्दी से हम लोग इसको समझ लेते हैं कि वन पर्सन कंपनी क्या होती है। एक ऐसी तरह की जो एक इंसान के द्वारा चलाई जाने वाली कंपनी, मतलब एक मेंबर द्वारा चलाई जाने वाली कंपनी को हम क्या बोलते हैं, एक वन पर्सन कंपनी बोलते हैं। मीन्स ये क्या था, एक ऐसी तरह की कंपनी थी जो पहले तरह ही नहीं थी बहुत, लेकिन न्यू कॉन्सेप्ट है जो कि 2013 कंपनीज एक्ट के एग्जिस्टेंस से आई। किसके एग्जिस्टेंस से आई, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि कंपनीज 2013 कंपनीज एक्ट के एग्जिस्टेंस से लाई गई थी किसको, वन पर्सन कंपनी को। यहाँ दिया गया है डिफिनेशन। ओपीसी एक तरह की क्या है, आपकी प्राइवेट कंपनी है। किस सेक्शन में लाई गई, सेक्शन थ्री वन सी में, ये भी इंपॉर्टेंट लाइन है। अब इसके कुछ Features हम जानते हैं। Features क्या होता है, Features इसमें क्या होता है, एक शेयर होल्डर शेयर होल्डर होता है, मतलब सिर्फ एक ही, मतलब सिर्फ एक मेंबर रहता। दूसरा इसकी Features होती हैं कि सिंगल ऑनरशिप रहती है, मतलब अकेला है तो अकेला ही देखेगा, चलाएगा, हर चीज़ करेगा। दूसरा सेपरेट लीगल एंटिटी होती है। नेक्स्ट लेस कॉम्प्लियंस होते हैं इसमें। और ये भी बताया गया नेक्स्ट पॉइंट कि only natural person who is an Indian citizen and resident in India can become a member या नॉमिनी। मतलब ये वन पर्सन कंपनी में ये बताया गया कि इंडिया का रेसिडेंट हो और नॉमिनी भी इंडिया का रेसिडेंट हो। ठीक है, वन पर्सन कंपनी में। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है कि minor shall not become member या नॉमिनी ऑफ ओपीसी। अगर 18 साल से कम है तो वो वन पर्सन कंपनी का मेंबर नहीं बन सकता। Next, OPC can not be incorporated या कन्वर्टेड इनटू सेक्शन या कंपनी। वन पर्सन कंपनी को न तो हम बंद कर सकते हैं न उसको कन्वर्ट कर सकते हैं किसी सेक्शन या कंपनी में। नेक्स्ट है OPC can not carry the NBFC investment activity. ठीक, इसमें क्या बताया गया कि एक पर्सन कंपनी के लिए वो रिक्वायरमेंट क्या चाहिए, वो कि क्या होना चाहिए, जीता जाता इंसान होना चाहिए, वो एक नेचुरल पर्सन होना चाहिए, ओनली ए नेचुरल पर्सन, यहाँ दिया हुआ थर्ड पॉइंट में नेचुरल पर्सन होना चाहिए। और वो क्या होना चाहिए, इंडिया का रेसिडेंट हो और नॉमिनी भी इंडिया का क्या हो, रेसिडेंट हो। ठीक है, और कोई भी पर्सन इसमें क्या ओपीसी क्या हो सकती है, वन पर्सन कंपनी कन्वर्ट नहीं हो सकती है पब्लिक या प्राइवेट में। ठीक है, ये आपके इंपॉर्टेंट कुछ टर्म्स थे वन पर्सन कंपनी से जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसे आप last time revision as a देख सकते हैं।